बिहार में लगातार कोरोना से मौत का सिलसिला शुरू है। बिहार में लगातार संक्रमित मरीजों की संख्या भी बढ़ते जा रही है। संक्रमण के बढ़ते आंकड़े अब आसमान छू रहे हैं। बिहार में सियासी बयानबाजी शुरू है। सरकार जो दावे कर रही है उन दावों की पोल खुलती जा रही है। विपक्ष को पास मुद्दा है और विपक्ष इसको लेकर सरकार पे हमलावर है। नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav सरकार से सवाल पर सवाल पूछ रहे हैं, लेकिन तेजस्वी इन दिनों बिहार में नहीं है। और यही वजह है कि सत्ता पक्ष के पास भी अब मुद्दा मिल गया है कि बिहार की जनता से आप दूर क्यों हैं। दरअसल आरजेडी चीफ लालू प्रसाद यादव को जमानत मिल गई है और तेजस्वी फिलहाल दिल्ली में है। तेजस्वी की मां राबड़ी देवी भी दिल्ली में है और फिलहाल बिहार में जिस तरीके की स्थिति भयावह है, तेजस्वी दिल्ली से ही ट्वीट के जरिए सरकार से सवाल पर सवाल पूछ रहे हैं। इस बीच अब जेडीयू ने भी बड़ा हमला बोला है Tejashwi Yadav पर। पूछा है किस बिल में छुप गए हैं। जेडीयू के सांसद ललन सिंह ने, मुंगेर से सांसद है नीतीश कुमार के करीबी नेताओं में ये एक है ललन सिंह। क्या कुछ कह रहे हैं जरा सबसे पहले आप वो सुनिए।
Tejashwi Yadav के किसी बयान के प्रतिक्रिया देने की भी जरूरत नहीं है और उनके बयान का नोटिस लेने की भी जरूरत नहीं है। इसलिए कि Tejashwi Yadav जब भी आप इतिहास उठा के देख लीजिए, जब भी प्रदेश में संकट आया है, जब भी कोई ऐसी विकट परिस्थिति आई है, वो खुद भा, भाग के कहीं बिल में घुस जाते हैं और बिल में ही, बिल से ही बयान देते रहते हैं। अरे भाई, बिल, बिल से बयान देने से अच्छा है कि जनता की सेवा करते तो बात समझ में आती। बिल में से बयान देना, ऐसा तो ज्ञानी पुरुष वो है नहीं। शिक्षा तो उनका वही है, हाई स्कूल में एडमिशन भी नहीं हुआ, तो शिक्षा है नहीं, ज्ञान बिल से दे रहे हैं, प्रदेश के लोगों के दुख सुख में शामिल नहीं है। भाई जनप्रतिनिधि का और नेता का क्या कर्तव्य है? नेता का कर्तव्य है कि संकट की घड़ी में जनता के साथ खड़ी रही, खड़े रहिए। और मुख्यमंत्री जी नीतीश कुमार जी जनता के साथ खड़े हैं। जनता के हर दुख दर्द को जितना भी प्रयास है उसको प्रयास कर रहे हैं, लगातार मॉनिटर कर रहे हैं, दिन भर का जो प्रगति है उसको मॉनिटर करके शाम में फैसला लेते हैं। लेकिन इसलिए Tejashwi Yadav के बयान पर न कोई प्रतिक्रिया देने की जरूरत है और उनके बयान का न नोटिस लेने की जरूरत है, क्योंकि उनको बिहार से और बिहार के लोगों से कोई मतलब नहीं है। बिल में रहना है, छिपे रहना है और वहीं से प्रवचन देना।
किस बिल में छुप गए हैं तेजस्वी, कहां गप मार रहे हैं? दिल्ली में है तेजस्वी, आपको बता दें। और इसको लेकर अब जेडीयू ने सवाल पूछा है, हमला बोला है Tejashwi Yadav पर। तेजस्वी कहां छुपे हैं? ललन सिंह ने बड़ा सवाल उठाया है। आप टुडे Bihar News के साथ बने रहे, लगातार यहाँ खबरों का सिलसिला जारी है। धन्यवाद।